आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और चटपटी रोटी कॉर्न्स। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं रोटी कॉर्न्स। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल और उसे गर्म होने देंगे। उसके बाद अब हम उसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और उसे चटकने देंगे। अब हम उसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच ग्रेट करा हुआ जिंजर और एक छोटी चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और इन सभी चीज़ों को 10 से 15 सेकंड तक सौटे करेंगे। और बस इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप फाइनली चॉप्ड प्याज और उसे हल्का गुलाबी होने तक पका लेंगे। अब हमारी प्याज हल्की गुलाबी हो चुकी है तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई छोटा कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची। अब हम उसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा कप मक्के के दाने और डालेंगे एक चौथाई छोटा कप मटर और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से पका लेंगे। हमारी सभी सब्ज़ियाँ अच्छी तरीके से पक चुकी है तो अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच Amchur powder, एक छोटी चम्मच Red Chilli flakes, आधी छोटी चम्मच Black pepper powder, एक छोटी चम्मच Origano, स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा कप Paneer. यहाँ पर हमने Paneer को छोटे छोटे क्यूब्स में कट करके लिया है। उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे तीन से चार उबले हुए और रफली मैश्ड आलू। और बस अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे और बस हमारी stuffing रेडी है। अब हम इसे ठंडा करेंगे। अब हम लेंगे चार Roti. उनमें से सबसे पहले हम एक Roti लेंगे और उसे करेंगे एक बार फोल्ड और उसे बीच में से कट कर लेंगे। बीच में से कट करने के बाद हम दोनों हिस्सों को एक साथ रख देंगे और एक और बार फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद अब हम इसे भी कट कर लेंगे और बस हमारी एक Roti के चार इक्वल पार्ट तैयार हैं।
उसके बाद हम लेंगे चार से पाँच चम्मच Maida और उसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और उसके एक स्लरी बना करके तैयार कर लेंगे। हमारी स्लरी रेडी है। उसके बाद अब हम अपनी रोटियों को लेंगे और जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हमारी रोटियाँ हल्की सी खुल गई हैं, तो उसके बीच में हम स्लरी लगाएंगे और उसे अच्छी तरीके से चिपका देंगे और बस इसी तरीके से हम सभी रोटियों को कर लेंगे। अब हमने जो roti कट करके और स्टिक करके तैयार करी थी, उन रोटियों के हम कॉर्न बना लेंगे। जैसे हम आइसक्रीम cone खाते हैं ना, उसी तरीके से कॉर्न बना करके तैयार कर लेंगे। हमारी सभी कॉर्न्स रेडी हैं। अब हमारी stuffing भी ठंडी हो चुकी है, तो अब हम stuffing लेंगे और कॉर्न में अच्छी तरीके से भर देंगे। अब हमने कॉर्न में अच्छे से stuffing को भर दिया है। अब हम इन कोन्स को अपनी Maida की स्लरी में डिप करेंगे और डायरेक्ट गरम तेल में डालते जाएंगे। और यहाँ पर हमने तेल को पहले से ही गरम करने के लिए रख दिया था। और इसी तरह हम सभी कॉर्न्स को तेल में डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे। अब हमारी सभी कोन्स गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो अब हम इन्हें तेल में से निकाल लेंगे और हम इन कॉर्न्स को निकालने के बाद टिश्यू पेपर पर रखेंगे ताकि इनका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा टिश्यू पेपर ऑब्जर्व कर लेगा। अब हम अपनी एक कॉर्न लेंगे और उसके अपर पार्ट को अच्छी तरीके से टोमेटो केचप में डिप करेंगे। उसके बाद हमने अपर पार्ट को अच्छी तरीके से टोमेटो केचप में डिप कर लिया। उसके बाद हम टोमेटो केचप वाले पार्ट को चीज़ में अच्छी तरीके से कोट कर देंगे और बस हमारी roti cone बन करके तैयार है। और सेम प्रोसेस करके हम इसे आलू भुजिया में भी कोट कर लेंगे। हमारी roti cones बन करके तैयार है और अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो ट्राई ज़रूर करना।
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live.